दोस्तों नमस्कार, exam conquers चैनल पे आपका स्वागत है। मैं हूं केदारनाथ मिश्रा। दोस्तों बिहार पीसीएस की आगामी परीक्षा को देखते हुए बिहार स्पेशल के बीस महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ मैं उपस्थित हूं और यह हमारी क्विक रिवीजन सीरीज है जिसमें कम से कम समय में बीस से पच्चीस प्रश्नों को दोहराने का प्रयास किया जाएगा। ठीक है, तो चलिए आज के प्रश्नों की श्रृंखला को शुरू करते हैं और सीधे मुद्दे पे आते हैं। ठीक है, आज का जो पहला प्रश्न है, देखिए मंजूषा चित्र शैली किस क्षेत्र में लोकप्रिय थी? ठीक है, तो आपको बताना है कि जो मंजूषा चित्र शैली है वह बिहार के किस क्षेत्र में लोकप्रिय थी? तो यह थी अंग क्षेत्र में। ठीक है ना, मंजूषा चित्र शैली किस क्षेत्र में थी? अंग क्षेत्र में यह सबसे ज्यादा लोकप्रिय थी। अब देखिए मंजूषा चित्र शैली जो है वह क्या होता है कि इसमें सनई की लकड़ियों से जो है, सनई आप समझते हैं, इसमें सनई की लकड़ियों से एक मंदिर की मंजूषा बनाई जाती है। ठीक है, और इसी में बिहुला बिसहरी की लोक कथाओं में वर्णित चित्रों को कूचियों द्वारा चित्रित किया जाता है। किसी बिहुला बिसहरी की लोक कथाएं याद रखिएगा, बिहुला बिसहरी की लोक कथाओं को जो है सनई की लोक कथाओं को बड़ी चित्रों के कूचियों द्वारा इसको चित्रित किया जाता है। ठीक है, तो मंजूषा चित्र शैली अंग क्षेत्र, जिसे यह भागलपुर क्षेत्र भी इसे कह सकते हैं, भागलपुर एरिया में यह सबसे ज्यादा फेमस थी। ठीक है ना, बिहार के भागलपुर क्षेत्र में मंजूषा चित्र शैली लोकप्रिय थी। ठीक है ना, चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। देखिए विदेशिया किस राज्य का लोकप्रिय नाट ना, नाट्य नृत्य है? विदेशिया किस राज्य का लोकप्रिय नाट्य नृत्य है? तो विदेशिया कहाँ का है? बिहार का। विदेशिया लोकप्रिय नाट्य नृत्य कहाँ का है? बिहार का है। और यह इंपॉर्टेंट है, इसे याद रखिएगा। मिलान करने में भी यह पूछ सकता है कि विदेशिया किस राज्य का लोकप्रिय नाट्य नृत्य है, तो बिहार का। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। देखिए अगला है, बिहार के मिथिला में गाए जाने वाला गीत लगनी राग किस अवसर पर गाया जाता है? तो देखिए जो बिहार के मिथिला क्षेत्र में स्पेशली गाया जाता है ये लगनी राग, यह किस अवसर पर गाया जाता है? तो देखिए इसमें लगन से संबंधित आप जानते हैं कि विवाह उत्सव को भी लगन कहते हैं। तो देखिए लगनी राग जो है, लगन यानी विवाह के अवसर पर गाया जाता है। ठीक है ना, तो बिहार के जो मिथिला में गाया जाने वाला लगनी राग है वह विवाह के अवसर पर गाया जाता है। ठीक है ना, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। चौथा प्रश्न है, जाट जट जटिन लोक नृत्य कहाँ प्रसिद्ध है? तो देखिए जट जटिन लोक नृत्य जो है यह बिहार में प्रसिद्ध है। ठीक है ना, जट जटिन लोक नृत्य कहाँ का लोक नृत्य है? तो बिहार का लोक नृत्य है। यह भी इंपॉर्टेंट है, इसे याद रखिएगा। यह लोक नृत्य के प्रश्न ऊपर से दो तीन पूछे गए हैं और यह इंपॉर्टेंट है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, देखिए बिहार के किस विद्वान को मैथिल कोकिल कहा जाता है? बिहार के किस विद्वान को मैथिल कोकिल कहा जाता है? तो ऑप्शन है देखिए फणीश्वर नाथ रेणु, भिखारी ठाकुर, विद्यापति और मंडन मिश्र। तो आपको पता है कि विद्यापति जी को मैथिल कोकिल के नाम से जाना जाता है। तो बिहार के जो विद्वान हैं विद्यापति जी, उन्हें मैथिल कोकिल के नाम से जाना जाना जाता है, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। देखिए बिहार में संपूर्ण साक्षरता अभियान सर्वप्रथम किस जिले में शुरू हुआ? आपको बताना है कि बिहार में संपूर्ण साक्षरता अभियान की शुरुआत सर्वप्रथम किस जिले से हुई? तो यह मधेपुरा से हुई, ठीक है ना। सी ऑप्शन सही है, मधेपुरा से हुई और यह प्रश्न इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बिहार में संपूर्ण साक्षरता अभियान की जो शुरुआत होती है वो बिहार के मधेपुरा जिले से होती है, तो सी ऑप्शन सही है और इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। नेक्स्ट देख लेते हैं। देखिए केंद्र एवं राज्य सरकार द्वारा, किसके द्वारा? केंद्र एवं राज्य सरकार द्वारा वित्त पोषित प्राथमिक शिक्षा के प्रोत्साहन के लिए शुरू की गई मध्याह्न भोजन योजना का उद्देश्य क्या है? जो केंद्र और राज्य सरकार ने मिलके प्राथमिक शिक्षा के लिए जो मध्याह्न भोजन योजना शुरू की है उसका उद्देश्य आपको बताना है। तो देखिए पहला ऑप्शन है बच्चों में पोषण, सेकंड ऑप्शन है शैक्षिक प्रगति और थर्ड ऑप्शन है सामाजिक समता तथा स्वास्थ्य एवं स्वच्छता। तो जो मध्याह्न भोजन योजना का उद्देश्य है तो देखिए बच्चों में पोषण हो यह भी है, शैक्षिक प्रगति को बढ़ावा देने के लिए यह भी है और सामाजिक समता एवं स्वास्थ्य एवं स्वच्छता, यह तीनों बिंदु शामिल हैं, ठीक है। तो इसमें उत्तर हो जाएगा उपर्युक्त सभी। केंद्र एवं राज्य सरकार द्वारा जो वित्त पोषित प्राथमिक शिक्षा के प्रोत्साहन के लिए जो शुरू की गई मध्याह्न योजना है उसमें यह तीनों बिंदु शामिल है, ठीक है ना। तो डी ऑप्शन सही है। चलिए अगला देखते हैं। देखिए निम्नलिखित में से किस वर्ग के बच्चों की शिक्षा के लिए उत्थान केंद्र शुरुआत की गई है? ठीक है, उत्थान केंद्र की शुरुआत की गई है किस वर्ग के बच्चों की शिक्षा के लिए? तो देखिए बिहार में महादलित वर्ग के बच्चों की शिक्षा के लिए एक उत्थान केंद्र की शुरुआत की गई है, ठीक है। महादलित बच्चों की शिक्षा के लिए किसकी शुरुआत की गई है बिहार में? एक उत्थान केंद्र की शुरुआत की गई है। आप इस प्रश्न को याद रखिएगा कि उत्थान केंद्र की शुरुआत किसके लिए किया गया है, तो यह महादलितों महादलित वर्ग के बच्चों की शिक्षा के लिए, ठीक है ना। नेक्स्ट देखते हैं। देखिए बिहार में नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी स्थित है कहाँ पे? बिहार में नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी कहाँ स्थित है? तो देखिए ऑप्शन है औरंगाबाद, गया, नवीनगर, पटना। तो पटना में। बिहार में नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी कहाँ स्थित है? तो पटना में स्थित है और इम्पोर्टेंट है, ठीक है ना, इसे याद रखिएगा। चलिए अगला देखते हैं।
बिहार में अंतरराष्ट्रीय विश्वविद्यालय यूनिवर्सिटी ऑफ नालंदा के प्रथम कुलपति कौन थे? तो जो अंतरराष्ट्रीय विश्वविद्यालय था यूनिवर्सिटी ऑफ नालंदा, आपको पता है कि पुरानी नालंदा के स्थान पे नव नालंदा का निर्माण किया गया था, जिसका सुझाव किसने दिया था? ए पी जे अब्दुल कलाम जी ने दिया था। ठीक है, भारत के पूर्व राष्ट्रपति ए पी जे अब्दुल कलाम महोदय ने पुरानी नालंदा के स्थान पर नव नालंदा के निर्माण का सुझाव दिया था। तो जब नव नालंदा का निर्माण हुआ तो दो हज़ार छह में ए पी जे अब्दुल कलाम जी ने जो है इसका सुझाव दिया और दो हज़ार दस में संसद ने इस यूनिवर्सिटी का बिल पास हुआ। दो हज़ार बारह में जो नोबेल पुरस्कार विजेता है अमर्त्य सेन को इनको मेंटर ग्रुप का चीफ बनाया गया और डॉक्टर गोपा सबरवाल, किसको? डॉक्टर गोपा सबरवाल को सबसे पहले यहाँ का कुलपति या वी सी वाइस चांसलर नियुक्त किया गया। ठीक है, तो बिहार में अंतरराष्ट्रीय विश्वविद्यालय यूनिवर्सिटी ऑफ नालंदा के जो प्रथम कुलपति थे वो कौन थे? गोपा सभरवाल। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। देखिए बिहार के किस शहर में अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी की शाखा स्थापित की गई है? ठीक है ना, स्थापित की गई है। देखिए बिहार के किस शहर में अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी की शाखा स्थापित की गई है? तो यह है किशनगंज। किशनगंज में अलीगढ़ मुस्लिम की मुस्लिम यूनिवर्सिटी की एक शाखा स्थापित की गई है बिहार में। ठीक है, बिहार के किशनगंज में अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी की एक शाखा स्थापित की गई है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। आज का बारहवां प्रश्न है, बिहार में समेकित शिक्षा विकास कार्यक्रम किस योजना के अंतर्गत प्रारंभ किया गया? क्या है? बिहार में समेकित शिक्षा विकास कार्यक्रम किस योजना के अंतर्गत प्रारंभ किया गया है? तो यह है देखिए मुख्यमंत्री समग्र विद्यालय विकास योजना के तहत। ठीक है, बिहार में जो समेकित शिक्षा विकास कार्यक्रम है इसको इसको जो है इस योजना को मुख्यमंत्री समग्र विद्यालय विकास योजना के तहत शुरू किया गया है। ठीक है ना, तो इंपॉर्टेंट है कि बिहार में समेकित शिक्षा विकास कार्यक्रम किस योजना के तहत प्रारंभ किया गया है? तो मुख्यमंत्री समग्र विद्यालय विकास योजना के तहत। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। आज का तेरहवां प्रश्न है, बिहार सरकार द्वारा लड़कियों की शिक्षा में सुधार के लिए योजना शुरू की गई है, तो कौन सी योजना शुरू की गई है? मुख्यमंत्री बालिका साइकिल योजना, मुख्यमंत्री बालिका प्रोत्साहन योजना, मुख्यमंत्री बालिका पोशाक योजना और उपर्युक्त सभी। तो देखिए बिहार में बिहार सरकार द्वारा लड़कियों की शिक्षा में सुधार के लिए मुख्यमंत्री बालिका साइकिल योजना, मुख्यमंत्री बालिका प्रोत्साहन योजना, मुख्यमंत्री बालिका पोशाक योजना या उपर्युक्त सभी, तो यह सभी सभी की शुरुआत बालिका की शिक्षा में सुधार के लिए बिहार सरकार द्वारा किया गया है। ठीक है ना, चलिए नेक्स्ट देखते हैं।
देखिए दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार बिहार राज्य में, किसके अनुसार? दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार बिहार राज्य में सबसे कम साक्षर जिले कौन कौन से हैं, उनको आरोही क्रम में बताना, मतलब बढ़ते क्रम में बताना है कि सबसे कम से उससे अधिक। तो देखिए दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार जो बिहार के सबसे कम साक्षर जिले हैं वह है पूर्णिया, सीतामढ़ी, कटिहार और मधेपुरा। ठीक है ना, कौन है? पूर्णिया, सीतामढ़ी, कटिहार और मधेपुरा यह बिहार के सबसे कम साक्षर जिले हैं और यह इनका अवरोही क्रम है। सबसे कम जो है आरोही क्रम है, सॉरी, सबसे कम साक्षर जिला है पूर्णिया, उससे ज्यादा है सीतामढ़ी, उससे ज्यादा है कटिहार और उससे ज्यादा है मधेपुरा। तो बढ़ते क्रम में है। तो बिहार में सबसे कम साक्षर जिले कौन है? पूर्णिया, सीतामढ़ी, कटिहार और मधेपुरा। इसको याद रखिएगा और यह इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना, इसे ऐसे ही याद कर लीजिएगा। यह इंपॉर्टेंट है कि दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार जो बिहार राज्य के सबसे कम साक्षर जिले कौन है, तो पूर्णिया, सीतामढ़ी, कटिहार और मधेपुरा, यह आरोही क्रम है, ठीक है ना। नेक्स्ट देखते हैं। देखिए बिहार में स्थापित आर्यभट्ट विश्वविद्यालय संबंधित है। आपको बताना है कि बिहार में जो आर्यभट्ट विश्वविद्यालय स्थापित हुआ है वह किससे संबंधित है। तो आर्यभट्ट विश्वविद्यालय बिहार में स्थापित आर्यभट्ट विश्वविद्यालय संबंधित है। तो देखिए मेडिकल शिक्षा से है, प्रबंधन शिक्षा से है और इंजीनियरिंग से है। तो आर्यभट्ट विश्वविद्यालय जो बिहार में स्थापित है वह उपर्युक्त सभी से है, ठीक है ना। आर्यभट्ट विश्वविद्यालय का संबंध उपर्युक्त सभी से है, मेडिकल शिक्षा, प्रबंधन शिक्षा और इंजीनियरिंग सभी से, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। देखिए अगला प्रश्न है, बिहार में चार सरकारी मेडिकल कॉलेज खोलने का निर्णय लिया गया है, यह कौन कौन सा है? तो देखिए चार सरकारी मेडिकल कॉलेज खोलने का जो निर्णय लिया गया है वो कहाँ कहाँ? पटना, नालंदा, मधेपुरा और बेतिया। इन चार जगहों पे सरकारी मेडिकल कॉलेज खोलने का निर्णय लिया गया है और यह इंपॉर्टेंट है। बिहार में चार स्थानों पर सरकारी मेडिकल कॉलेज खोलने का निर्णय लिया गया है। वह चार स्थान कौन से हैं? है पटना, नालंदा, मधेपुरा और बेतिया। इन चार स्थानों पर सरकारी मेडिकल कॉलेज खोलने का निर्णय लिया गया है, तो यह इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं। देखिए बिहार में स्थित पटना मेडिकल कॉलेज की स्थापना किस वर्ष हुई? बिहार में स्थित पटना मेडिकल कॉलेज की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो यह हुई थी उन्नीस सौ पच्चीस में। देखिए पटना मेडिकल कॉलेज की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ पच्चीस में हुई थी। बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे याद रखिएगा। बिहार में स्थित पटना मेडिकल कॉलेज की स्थापना कब हुई थी? वर्ष उन्नीस सौ पच्चीस में पटना मेडिकल कॉलेज की स्थापना हुई थी, ठीक है ना। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। पटना मेडिकल कॉलेज उन्नीस सौ पच्चीस में इसकी स्थापना हुई थी, ठीक है।
चलिए अगला देखते हैं। देखिए पटना मेडिकल कॉलेज की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ पच्चीस में, लेकिन अगर आपसे पूछ लिया जाए पटना विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुई थी, तो पटना विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुई थी अगर आपसे यह प्रश्न पूछ लिया जाए तो पटना विश्वविद्यालय की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ सत्रह में, ठीक है ना। पटना मेडिकल कॉलेज उन्नीस सौ पच्चीस में बना, लेकिन पटना विश्वविद्यालय उन्नीस सौ सत्रह में ही बन गया था, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। देखिए बिहार की राजधानी पटना में किस शिक्षण संस्था की विस्तार शाखा स्थापित की गई है? बिहार की राजधानी पटना में किस शिक्षण संस्थान की विस्तार शाखा स्थापित की गई है? तो यह है बी I T Mesra, ठीक है। बी I T Mesra की जो विस्तार शाखा है वह पटना में स्थापित की गई है, ठीक है ना। अब देखिए बी I T Mesra है तो बी I T का फुल फॉर्म क्या है? बिरला इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी, ठीक है ना। Birla institute of technology Mesra, यह पटना में जो है इसकी विस्तार शाखा है। इसकी मुख्य शाखा कहाँ है? रांची झारखंड में, ठीक है ना। इसकी मुख्य शाखा कहाँ है? रांची झारखंड में इसकी मुख्य शाखा है। और इसकी विस्तार शाखा कहाँ है? यह है राजधानी पटना में, ठीक है ना, बिरला इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। चाणक्य राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय कहाँ स्थापित किया गया है? तो चाणक्य राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय की स्थापना की गई है पटना में, ठीक है। चाणक्य राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय की स्थापना कहाँ की गई है? तो चाणक्य राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय की स्थापना की गई है पटना में, और यह इंपॉर्टेंट है। क्या है? चाणक्य राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय की स्थापना पटना में की गई है, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। देखिए राज्यपाल के पद पर नियुक्ति के लिए योग्यता या अर्हता है, आपको बताना है कि राज्यपाल के पद पर नियुक्ति के लिए कौन सी योग्यता होनी अनिवार्य है। तो नंबर एक है वह भारत का नागरिक हो, नंबर दो पैंतीस वर्ष की आयु पूरी कर चुका हो, और नंबर तीन वह लाभ के किसी पद पर आसीन नहीं हो, ठीक है ना। तो देखिए राज्यपाल के पद पर नियुक्ति के लिए यह सभी योग्यताएं आवश्यक हैं, तो यह उपर्युक्त सभी है, ठीक है ना। राज्यपाल पद पर नियुक्ति के लिए जो योग्यता है वो कौन सी है कि वह भारत का नागरिक हो, पैंतीस वर्ष की आयु पूरी कर चुका हो और लाभ के पद पर आसीन नहीं हो। तो उपर्युक्त सभी योग्यताएं राज्यपाल के पद पर नियुक्ति के लिए मतलब नियुक्ति की अर्हता है, ठीक है ना। देखिए संविधान के अनुच्छेद एक सौ सत्तावन में, किसमें? संविधान के अनुच्छेद एक सौ सत्तावन में राज्यपाल की नियुक्ति से संबंधित जो अर्हताएं हैं उसका उल्लेख किया गया है। किसमें? राज्यपाल पद से पद पर नियुक्ति के लिए जो अर्हताएं हैं, योग्यताएं हैं, उसका उल्लेख अनुच्छेद एक सौ सत्तावन में किया गया है। तो देखिए वह भारत का नागरिक हो, पैंतीस वर्ष की आयु पूरी कर चुका हो और लाभ के किसी पद पर आसीन नहीं हो, यह सभी अर्हताएं राज्यपाल पद पर नियुक्ति के लिए आवश्यक है। तो इसमें डी ऑप्शन सही हो जाएगा, यानी उपर्युक्त सभी। तो दोस्तों ये थे हमारे क्विक रिवीजन सीरीज के बीस प्रश्न। यह प्रश्न आपको कैसे लगे हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। हाँ, बिहार स्पेशल के प्रश्न हम ऐसे ही प्रश्नों को सिर्फ लेकर आते हैं जिनकी परीक्षा में पूछे जाने की संभावना बहुत अधिक हो। दोस्तों अगर यह वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें और हाँ, आप हमारे चैनल पे बने रहिए क्योंकि हम लगातार बिहार स्पेशल के उन महत्वपूर्ण प्रश्नों को लेकर आ रहे हैं जिनकी परीक्षा में पूछे जाने की संभावना बहुत अधिक है। दोस्तों इन तथ्यों की पी डी एफ के लिए आप हमारा टेलीग्राम चैनल और WhatsApp Channel ज्वाइन कर लीजिए, उसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, वहां इन तथ्यों की पी डी एफ उपलब्ध है, वहां से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, साथ ही इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करिए। तो अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ अन्य महत्वपूर्ण तथ्यों के साथ। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।